हेलो गाइस, तो आज हम जा रहे हैं अमृतसर। तो हम पहुंच चुके हैं अमृतसर सिटी। जैसे कि आप सबको पता है कि इस शहर की मेन अट्रैक्शन जो है वो क्या है, Golden Temple, जो कि सिख धर्म का सबसे पवित्र तीर्थ स्थल है। तो गाइस हम करेंगे आज Golden Temple के दर्शन। तो हम पहुंच चुके हैं Golden Temple की मेन मार्केट में, जहां पे आप देख सकते हैं बहुत दुकानें सजी हुई हैं। और आपको मंदिर के अंदर एंटर होने से पहले एक शनि मंदिर, हिंदू मंदिर का भी दर्शन करने को मिलेंगे, जहां पे आप शनि दर्शन कर सकते हैं। तो गाइस चलिए अमृतसर टेम्पल के अंदर एंटर होने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपने अपने हाथ पैर जो हैं वो अच्छे से धो लेने हैं तथा अपना सर जो है वो किसी कपड़े से ढक लेना है, क्योंकि सिख धर्म में ये मान्यता है कि अपना जो सर है वो ढक कर चलें तथा अपने हाथ पैर अच्छे से धो लें। तो गाइज़ हिस्ट्री की बात करें तो आप सबको पता ही होगा कि फिफ्टीन सेवेंटी सेवन में सिख धर्म के चौथे गुरु रामदास द्वारा यहाँ पे Golden Temple की स्थापना हुई थी तथा सिख धर्म के पांचवें गुरु अर्जन देव ने इसे पूरा किया था और इसमें आदि ग्रंथ को स्थापित किया था। यह मंदिर शाश्वत खुलेपन का प्रतीक है और सभी धर्मों और समुदायों के लोगों का स्वागत करता है। मंदिर जो है वो सरोवर के बीचों बीच बनाया गया है तथा हम मंदिर के अंदर पवित्र ग्रंथ जी के दर्शन करके बाहर आ चुके हैं। तो गाइज़ बहुत ही अंदर रश था, जैसे कि हम अंदर छः बजे एंटर हुए थे और ग्यारह बजे तक दर्शन करके बाहर आए थे। तो हो सकता है कि आपके टाइम रश ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। कई बार बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, पूरा पूरा दिन भी आपको यहाँ पे लाइन में खड़ना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा यहाँ पे रश है। तो स्त्रियों के लिए अलग से स्नान गृह बनाए गए हैं और पुरुषों के लिए अलग से स्नान गृह हैं। तो जो भी मंदिर में अंदर जाने से पहले पवित्र सरोवर के अंदर स्नान करके जाना चाहता है वो यहाँ पे स्नान भी कर सकते हैं। तो गाइज़ मंदिर के अंदर जो है वो वीडियोग्राफी अलाउड नहीं है, तो अपना फ़ोन या कैमरा जो है वो अंदर यूज़ ना करें। आप वहाँ पे आराम से दर्शन करके बाहर आएँ तथा बाहर आप अपनी वीडियोग्राफी फ़ोटोग्राफी कर सकते हैं, लेकिन मंदिर के अंदर आप वीडियोग्राफी या फ़ोटोग्राफी नहीं कर सकते। तो गाइज़ मंदिर के पवित्र ग्रंथ का दर्शन करने के बाद हम मंदिर की परिक्रमा करते हैं, जो कि अमृत सरोवर के चारों तरफ घूम के पूरी की जाती है।
तो गाइज़ आप परिक्रमा करते समय देख सकते हैं कि यहाँ पे यहाँ की वास्तुकला जो है वो कितनी अच्छे से रिफ्लेक्ट हो रही है। बहुत ही अच्छे यहाँ पे चित्रकारी करी गई है, कारीगरी करी गई है और बहुत ही सुंदर और साफ सफाई यहाँ पे मेंटेन की गई है। तो गाइज़ आप देख सकते हैं कि कितनी बड़ी लाइनें लगी हुई हैं। बहुत यहाँ पे जो है रश पूरा दिन चलता रहता है। तो आप कोशिश करें कि अगर आप जल्दी फ्री होना चाहते हैं तो सुबह जल्दी आएँ ताकि आप दर्शन करके निकल सकें। तो गाइज़ Golden Temple के बिल्कुल साथ ही Jallianwala Bagh है, जो कि एक इम्पोर्टेंट हमारी हिस्ट्री का पार्ट रहा है तथा एक दर्दनाक हत्याकांड भी रहा है। जैसे कि तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में ब्रिटिश सरकार ने एक रॉलेट एक्ट पारित किया था, जिसमें कि किसी भी इंडियन को बिना मुकदमे के जेल में डालने की शक्ति दी गई थी। तो गाइज़ इसी का विरोध करने के लिए बहुत से लोग जो हैं वो यहाँ पे इकट्ठे हुए थे, जिसमें कि बच्चे भी और बूढ़े लोग भी सम्मिलित थे। उस समय यहाँ पे ब्रिटिश अधिकारी जनरल डायर होते थे, जिन्होंने सैनिकों को आदेश दे दिया कि वह भीड़ पर गोलियां चलाएं। तो एक गेट होने के कारण वहाँ पे लोगों की बीच भागा दौड़ी मच गई और लोगों ने अपनी जान बचाने के लिए यहाँ पे जो आप देख पा रहे हैं कुआं है, उसमें छलांग लगा दी तथा आज भी यहाँ की दीवारों पे आपको गोलियों के निशान देखने को मिलेंगे। इस आक्रोश ने आज़ादी के लिए एक नई रोशनी प्रदर्शित की। अंतर्राष्ट्रीय तौर पर भी बहुत ब्रिटिश सरकार के निंदा की गई। बहुत से मासूम लोगों की यहाँ पे जान गई और इसीलिए यहाँ पे शहीदी समारोह बनाया गया है। एक अन्य दीवार जहाँ पे गोलियों के निशान प्रदर्शित हैं। बहुत से यहाँ पे शहीदी समारोह बनाए गए हैं, जहाँ पे स्लोगन लिखे गए हैं जो कि यहाँ पे हुए हत्याकांड की याद दिलाते हैं। तो गाइज़ अब हम निकल चुके हैं अटारी वाघा बॉर्डर के लिए। तो मैं एक आपको बात क्लियर करना चाहती हूँ जो कि मेरे दिमाग में था कि हम इसे बार बार वाघा बॉर्डर ही क्यों बुलाते हैं।
मैं टीवी देख रही हूँ।
तो गाइज़ जो india का बॉर्डर है उसको हम अटारी बॉर्डर बोलते हैं, जो पाकिस्तान का है वो है वाघा बॉर्डर, ठीक है। और जो आपको दो फ्लैग्स दिख रहे हैं, जो दूसरे वाला है नेक्स्ट वाला वो पाकिस्तान का है, जो इस साइड का था वो था india का। तो गाइज़ आज भी एंट्री के लिए यहाँ पे बहुत भीड़ होती है और एंटर करने के बाद आप आराम से इसलिए अंदर जा सकते हैं, फिर आपको भीड़ का सामना नहीं करना पड़ेगा। और अब पूरे जोश में जनता हमारी यहाँ पर आपको दिखाई देगी। पूरा स्टेडियम जो है वो भर चुका है, एक भी सीट यहाँ पे खाली नहीं बची है, बल्कि कुछ लोग जो हैं वो अब आपको खड़े दिखाई देंगे। तो गाइज़ आप देख सकते हैं पाकिस्तान के साइड की जो स्टेडियम काफ़ी छोटा है और यहाँ पे लोग भी बहुत कम आए होते हैं। पता नहीं क्या रीज़न है कि यहाँ पे पब्लिक जो वो इतनी आई नहीं होती है। और हमारे स्टेडियम में तो एक भी सीट आपको खाली नहीं दिखाई देगी और इनके स्टेडियम का तो अभी तक खाली है। बाद में देखते हैं कि कोई पब्लिक आती है या नहीं आती है। तो गाइज़ आप देख सकते हैं हमारा स्टेडियम पूरा भरा चुका, पूरा अच्छे से भरा हुआ है। और गाइज़ उस स्टेडियम की जहाँ पे आपको एल ई डी दिखाई दे रही है लगी हुई, वहाँ पे जो टूरिस्ट होते हैं बाहर के फॉरेनर्स, उनके लिए सीट्स अवेलेबल होती हैं। तो बहुत से फॉरेनर्स लोग जो हैं वो आए होते हैं यहाँ पे देखने के लिए। मैं आपको बार-बार पाकिस्तान का जूम करके दिखा रही हूँ। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ लोग जो हैं वो आ चुके हैं, करीबन पचास लोग जो हैं वो बैठे हुए हैं। और गाइज़ यहाँ पर जो सेरेमनी होती है वो किस लिए होती है, वो the lowering of flags. हम अपने अपने फ्लैग्स जो हैं वो शाम को करीबन पाँच बजे लोअर करते हैं। ये सेरेमनी जो है वो जॉइंटली फॉलोड की जा रही है india और पाकिस्तान के द्वारा नाइनटीन फिफ्टी नाइन से। तो बी एस एफ जो है वो india की इस सेरेमनी को कंडक्ट करती है और पाकिस्तानी रेंजर्स जो हैं वो पाकिस्तान के इस सेरेमनी को कंडक्ट करते हैं। तो गाइस सेरेमनी से पहले यहाँ पे ड्रिल होती है जिसमें डांस और रेजिंग लेग्स करते हैं। बहुत हाई जितना पॉसिबल हो सकता है उतनी हाइट पे अपनी लेग्स को राइज करके यहाँ पे प्रदर्शन करते हैं। तो अब बहुत सी पब्लिक जो है वो अपने फ्लैग्स लेके रोड पे जाती है और डांस करके <clears throat> दिखाती है। तथा बी एस एफ के जवान जो हैं वो बहुत अच्छे से इस सेरेमनी को कंडक्ट करते हैं। गाइस जिसने ऑनलाइन, अगर आप पहले हो सकता है तो ऑनलाइन जो है वो अपनी बुकिंग करवा लें। इससे आपको ये बेनिफिट होगा कि आपको आगे बैठने के लिए सीट्स जो हैं वो मिलती हैं।
तो गाइस अब india और पाकिस्तान के बॉर्डर के जो गेट्स हैं वो ओपन होते हैं तथा दोनों तरफ के जो ऑफिसर्स हैं या जो भी रेंजर्स हैं वो अपना अपना प्रदर्शन करते हैं। और वो वक्त आ गया है जब हम अपने अपने फ्लैग्स को लोअर करके वापस लेके आते हैं। यहाँ पे पाँच से दस मिनट तक प्रदर्शन चलता है। तो गाइस क्लियरली आप देख पा रहे हैं कि पाकिस्तान के बहुत ही कम लोग जो हैं वो वहाँ पे दिखाई दे रहे हैं और हमारे स्टेडियम में एक भी सीट जो खाली आपको दिखाई नहीं देगी। आप देख सकते हैं कि कुछ लोग जो हैं वो खड़े होकर ही सेरेमनी को देख रहे हैं। तो गाइस कैसी लगी आपको सेरेमनी? होप सो कि आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लगा हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।
तो गाइस, समानता पूर्वक हम अपने फ्लैग को लेकर आते हैं और ये सेरेमनी यहीं पर समाप्त होती है। Thank you for watching.